जो आपको कंटीली झाड़ियाँ दिख रही हैं, इनका पहले बाढ़ का काम होता था। जैसे ना कोई भी खेत है तो उसके कोने पे इनको लगा दो तो पशु मतलब ये जो भी गाय बछड़ी होती हैं ये खेतों में नहीं जाते हैं, क्योंकि इनके ऊपर का ये हिस्सा बड़ा नुकीला होता है। देखिए ये मतलब कील की तरह होते हैं। तो हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल कुलदीप यूके में, मेरे गांव बुंखाल से। अभी आज के दिन की शुरुआत हो रही है हमारी गौशाला से, गाय बकरियों बकरियों को पीड़ा देने से। और अभी मैं जाने वाला हूं जंगल की ओर। तो चलिए आज आज हमेशा की तरह एक नए रूटीन को फॉलो करते हैं। नए तो नहीं,
हाँ मैं जंगल में रहता हूँ हमेशा।
आजकल मैं हमेशा जंगल में रहता हूँ।
गाय बकरी के साथ।
तो दोस्तों इसको बोला जाता है हमारी भाषा में पींडा। ये जौ के आटा का बना रहता है और ये हमने बकरियों के लिए बना रखा है।
चाहिए ना ना मित्र।
तो मेरी मम्मी ने एक कल मूवी देखी पहाड़ी ब्लॉगर बारी की, तो उसकी एक्टिंग कर रही है।
हाँ हाँ चाहिए ना मित्र बनाउनु छ यहाँ क्या ब्लॉग बनाउनु छ जी ब्लॉग।
पहाड़ों में पहाड़ी ब्लॉग का क्रेज चल रहा है। तो इसी बीच किसी ने मतलब ना पहाड़ी ब्लॉग ब्लॉगर बारी नाम से एक मूवी बना रखी थी, तो मेरी मम्मी ने वही देखी, तो उसी बारे में बता रही है कि मतलब वो मतलब वो महिला अपनी सासू को जो है कि बताती रहती है कि मम्मी जी मैं ब्लॉग बना रही हूँ, चाय नहीं बनाती, मैं ब्लॉग बनाऊंगी पहाड़ों के, तो ऐसा कुछ है।
चाय नहीं बनाती क्योंकि पहाड़ों का ब्लॉग बहुत अच्छा लगता है ना लोगों को देखने में।
हम्म हम्म
बारी चाय बनाती बुआ ना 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 मम्मी जी ये तो देखने जाए ब्लॉग बनाउनु आजकल बारी छ ना।
हम्म ये बात कहीं ना कहीं सच है।
हाँ चलो
आजकल के आने वाली बहुओं को पहाड़ी मतलब जो भी पहाड़ी बहू हैं ब्लॉगर बारियों से नाम नाम से उन्हें जाने जाएगा,
हाँ, क्योंकि वो काम कुछ नहीं करेंगे।
क्योंकि उनका इंटरेस्ट ज़्यादा रील्स में और pahadi vlog में है।
छ छ छ
हमेशा की तरह अपना कैमरा मैं यहाँ पे ओपन करता हूँ। जब भी मैं जंगल की ओर जाता हूँ तो यहाँ पे मैं अपना कैमरा ओपन करता हूँ, because इसके पीछे का रीज़न ये है क्योंकि यहाँ से मुझे बड़ा अच्छा वाला व्यू दिखता है और यहाँ पे हमेशा वीडियो बनाने का मन करता रहता है। सामने आपको चौखम्बा वाली पहाड़ी दिख जाएंगी, थोड़ा जूम कर लेता हूँ, ये देखिए। और यहाँ से जो रोड दिखती है ना आगे, वो जाती है पैठानी के लिए। तो अभी मैं जंगल जा रहा हूँ, जैसे कि मैंने आपको अभी वीडियो में बताया था। मैं आज मुझे बकरियों के लिए थोड़ा चारा भी लेके आना है। ऐसी ही पहाड़ी लाइफ है, एक बार ना एक बार आपको जंगल ज़रूर जाना पड़ेगा, चाहे कोई भी दिन है, गर्मी के दिन हो या फिर सर्दियों के दिन हो। तो आज मैं अपना एक थमाला, जिसको दराती बोलते हैं हमारी भाषा में बोले तो थमाला, थमाला, एक थमलू अलग होता है, जो बड़ा होता है, बागी भैंस से काटने के लिए पहले उसका इस्तेमाल किया जाता था। तो वो अलग होता है, वो इससे मतलब इस लकड़ी के बराबर होता था, इतना बड़ा सा उसको चलाते थे। अगर आपको ऐसे ही पहाड़ी लाइफ स्टाइल के ब्लॉग पसंद आते हैं तो आप मेरे इस यूट्यूब चैनल कुलदीप यूके को ज़रूर सब्सक्राइब करें और एक ही सब्सक्राइबर जल्दी कंप्लीट करवाएँ, क्योंकि अगर एक बार आपके जो, आप कैसे भी ब्लॉगर हैं तो आपके अगर एक ही सब्सक्राइबर हो जाते हैं तो आपके वीडियो में इम्प्रेशन और ज़्यादा जाने की आशंका होती है। और क्योंकि ना छोटे, जब जब तक ब्लॉग मतलब चैनल छोटा होता है तो इम्प्रेशन भी कम जाता है, लेकिन जैसे जैसे सब्सक्राइबर बढ़ते हैं तो इम्प्रेशन भी अच्छा जाता है, ऐसे में वीडियो वायरल होने के चांस भी ज़्यादा होते हैं। तो कल मैं अपने एक दोस्त से बात कर रहा था, ऐसी हमारी बातें चल रही थी तो हम, मैंने उससे पूछा तुझे पहाड़ी कौन कौन सी गालियाँ आती हैं? तो उसने कहा भाई मुझे ये ये गालियाँ आती हैं, जो भी मुझे गुस्सा आता है सबसे ज़्यादा तो मैं इन इन गालियों को बोलता, बोल, इन इन गालियों को बोलती हूँ भले। तो मैंने मतलब हमारी इसी बात पे डिस्कस चल रहा था कि इन पहाड़ी गालियों की खोज किसने की होगी सबसे पहले। मतलब सोचने की बात है ना, सबसे पहले तो किसी न किसी ने तो इन बातों की खोज की होगी, इन गालियों की। तो मतलब उसके बाद वो पीढ़ी दर पीढ़ी आगे बढ़ते जा रहे हैं, लेकिन गालियाँ इसीलिए दी जाती हैं कि हम दूसरे को हर्ट कर सकें और ख़ुद हम मतलब एक, खुद को एक पहलवान बता सकें। तो मतलब ऐसा कुछ था तो बड़ी हँसी आ रही थी मुझे कल इसी बात पे कि पहाड़ी गालियों की खोज किसने की होगी। बल अगर आपको पता है तो कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अगर आप पहाड़ी होंगे तो आपको तो पता ही होंगे पहाड़ में कैसी कैसी गालियाँ भी होती हैं, जो कि मतलब पहले पुरानी दादी लोग जैसे लड़ाई करते थे ना, तो उनके बीच ऐसी गालियाँ सुनने को मिलती थी। तो भैया आ चुके हैं हम फिर से अपनी उसी वाली लोकेशन पे, जहाँ की प्यारे प्यारे जंगल और चारों तरफ एक खूबसूरत शांत सा माहौल, बिल्कुल सन्नाटा और ठंडी ठंडी हवा इन पहाड़ों में। तो उसी लोकेशन पे मैं फिर से आ चुका हूँ और मुझे आज दराती से सौले भी काटने हैं। सौले मतलब जो मतलब घर में बकरियां खाती हैं, इनको हम लोग सौले धौल बोलते हैं। ये जो छोटे छोटे दिख रहे हैं ना आपको, ये पल्ली साइड बड़े बड़े होते हैं, तो उनको काट के भी लाना है, क्योंकि जंगल में आना है तो कुछ काम तो करना ही है। हर काम मम्मी करेगी तो मैं क्या करूँगा, फिर मेरा क्या फ़ायदा घर में रहने का। तो इसीलिए मैंने सोचा आज की बकरियों के लिए चारा मैं ही लाऊंगा। तो भाई मैं दराती लेके आ चुका हूँ। वैसे हम पहले बहुत ज़्यादा घास काटते थे, जब हम आठ नौ मतलब छोटे थे उस टाइम तो जाता था, मैं भी जाता था जंगल में। तो पहले से ही हम इन चीज़ों में बहुत ट्रेंड हैं। <laughs> घास काटने में, बांज काटने में, लकड़ियाँ काटने में, पहाड़ों में ये काम बहुत ज़्यादा होता है। पहाड़ी बंदों को पता होगा, लेकिन जो बाहर के व्यूअर्स हैं मेरे, उनको बता दूं कि ऐसी चीज़ें पहाड़ों में होना कॉमन बात है। और ऐसे ऐसे जंगलों के बीच आपको जाना पड़ता है। ये देखिए, जहाँ के हर मोड़ पे आपको एडवेंचर देखने को मिलेगा। तो मेरे साथ वाले आगे जा चुके हैं और मेरी गायें पीछे पीछे। तो इन जगह में बाघ का खतरा भी रहता है, क्योंकि बिल्कुल खाली जंगल है तो बाघ भी घूमता रहता है भैया, तेंदुआ।
देखिए कितने खाली जंगल है। और ऐसे बिल्कुल पतले पतले रास्ते होंगे जो मतलब गाय बकरियों के लिए बनाए होंगे और बिल्कुल नीचे खाई रहेगी। तो ऐसे रास्तों से होके हुए भी आपको जाना होगा। इन पहाड़ों में पहले के लोगों की भी काफ़ी यादें होंगी, यानी कि मतलब मेरे पहले के लोगों का मतलब है कि जैसे हमारी फूफू लोग होंगे और चाचा लोग, दादी लोग, इन लोगों ने भी कहीं कभी ना कभी इन जगहों में अपना टाइम बिताया होगा, जिस तरह की हमने बिताया है। तो इन जगहों में पहले के लोगों की भी काफ़ी यादें रही होंगी, क्योंकि हमारी तरह सभी लोग काम करते थे जंगलों में। पहले तो बहुत सारे होते थे, मतलब ना बहुत सारे गाय भैंसे होते थे, लेकिन अब धीरे धीरे गाय भैंसे भी कम हो रहे हैं और लोग भी कम हो रहे हैं। और मेरा काम यह है कि आपको इन जंगलों के खूबसूरत व्यू बताना। और ये देखिए जो सामने वाला गांव आपको दिख रहा है वो है डुंगरी। और यहाँ से मुझे अभी नीचे जाना है जहाँ मेरी गायें जा चुकी हैं। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मुझे अभी सौंले वगैरह काटने हैं, तो मैंने जस्ट अभी काट लिए हैं। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो ये आजकल बिल्कुल बहुत भारी होते हैं और इनसे ना आजकल एक मतलब पाउडर किस्म का उड़ रहा है। पाउडर बोले तो मतलब जो चीड़ के पेड़ है ना, इनमें ये जो आपको पीले पीले दिख रहे हैं, इनसे मतलब एक किस्म का पाउडर टाइप का उड़ता है, वो इस पर जमा रहता है। तो उससे मतलब चेहरा भी ऐसा हो गया बिल्कुल भूत के जैसा, नेचुरल पाउडर पूरा मुंह पे लग गया। तो ऐसा कुछ हुआ है। अब इसको लेके चलते हैं घर। अभी हमारी गायें नीचे जा रही हैं, तो अभी पहले मैं उनको लेने के लिए नीचे जाऊंगा, तो उसके बाद घर चलेंगे। तो यहाँ से देखिए, यहाँ से जो आपको सामने बंजले दिख रहे हैं वो नांदा के अंडर में आते हैं और ये पूरा इलाका नीचे वाला जंगलात में है। तो हम लोग यहाँ ऊपर है।